दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम आप लोगों को बताएंगे कि Jio Cloud app क्या है और इस app से हमें क्या फायरे होंगे और इस app को हम कैसे यूज करेंगे दोस्तो आप देखते होंगे कि एक application है जिसका नाम है Jio Cloud इसके एक कोरोड़ प्लस डाउनलोडर भी है आखिर हम Jio Cloud app से क्या-क्या फायरे ले सकते हैं और Jio Cloud app हम कैसे यूज करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो दोस्तो अगर आप नहीं जानते हो कि Jio Cloud app से हम क्या-क्या कर सकते हैं और Jio Cloud को कैसे यूज करना है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा तो आईए दोस्तो जड़ समयना वेश्करते हैं वीडियो को सुरू करते हैं देखिए दोस्तो अगर आप जियो क्लाउड आप के बारे में नहीं जानते हैं तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाएं जियो क्लाउड लिखें और इस आप को इंस्टोल करें इंस्टोल करने के बाद में इसको ओपेन करें जैसे open करेंगे तो सबसे पहले आपको login करने के लिए कहेगा login होने के लिए आप लोगों को simple यहाँ पर दो आपशन है एक तो mobile नमबर से कर सकते हैं एक यहाँ पर other login ओपशन है यहाँ पर आप Google से और Facebook से भी login कर सकते हैं तो हम यहाँ पर mobile number से login होंगे तो हम अपना mobile number यहाँ पर डाल कर login हो लेते हैं तो देख सकते हैं जैसे ही मैंने mobile number डाला मेरा OTP आया OTP आने के बाद मैं sumbit पर click करेंगे जैसे दोस्तों sumbit पर click करेंगे हम जो cloud app में login हो जाएं आप भी login हो जाएगा यहाँ पर get started का option है get started पर आपको click कर देना है give permission है give permission पर click कर देना है allow access to manage all file है इस पर click करना है और इस तरीके से back हो जाना है जैसे back होखेंगे आपके phone में जितनी भी दोस्तों आपके phone में photos, videos होंगी वह सारे आपको कुछ इस परकार से दिख जाएंगे ठिक है यहाँ पर आपको देखेंगे home, album, my file का option दिखेगा my file पर click करेंगे आपको कुछ इस परकार से option दिखेगा आखिर यह जियो cloud क्या काम करता है अब हम आपको समझाती है देखिए दोस्तों जियो cloud का काम यही है कि आपके phone की gallery में बहुत सारे ऐसे photo होंगे बहुत सारी ऐसे video होंगे जो आप अपने gallery में तो रखें है लेकिन gallery में रखने से आपका जो gallery है दोस्तों वह full हो जाता है तो आप इस जियो cloud आप में आकर अपने सारे file को यहाँ पर रख सकते हैं और अपने gallery में delete कर सकते हैं क्योंकि अगर यहाँ पर रखेंगे तो जियो cloud आप के अंदर में आप लोगों कोई यहाँ पर जो देखें मिलता है यहाँ पर फिलाल 5GB तक कोई भी चीजों को रख सकते हैं अगर हम इसके space को अगर बढ़ाना चाहें तो आप उसको कैसे रखेंगे album पर click करेंगे plus का icon पर click करेंगे click करने के बाद में यहाँ पर कोई भी एक file का आप इस तरीके से नाम बना लेंगे बनाने के बाद plus का icon पर click करेंगे gallery पर click करेंगे आपके phone में बहुत सारे photo होंगे जो भी फोटो को आपको लेना है उस फोटो को इस तरीके से आप टिक करेंगे टिक करने के बाद में अपलोड करेंगे जैसी अपलोड करेंगे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका जो भी आपका जो फाइल था न दोस्तो वह आपका यहाँ पर सेव हो जाएगा ठीक है आपका ज चोरी हो जाता है खो जाता है कुछ भी हो जाता है जो यहां पर फोटो और वीडियो आप रखोगे अगर आप कभी भी जियो क्लाउड आप को अपने मुबाइल नंबर से लोग इन किये हैं अगर दुबारा से लोग इन करते हैं तो दोस्तों वह सारी फोटो वीडियो आपको जियो क्लाउड आप के अंदर में फिर से दुबारा मिल जाएगा तो कुल मिलाकर यह जो जियो क्लाउड आप काम क्या करता है कि यहाँ पर आपके फोटो और वीडियो को सुरक्षित रखता है चाहे आप 10 साल, 20 साल, 50 साल पुराना भी अगर आप अपनी फोटो वीडियो को डूढ़ेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा बस आपको जिस फोन नुम्बर से लोगिन कर रहे हैं वो फोन नुम्बर आपको होना चाहिए ठीक है तो यह जियो क्लावड आपके गैलरी के फोटो वीडियो को सेव रखता है जियो क्लावड का काम यही है यहाँ पर आपको 5 GB तक स्पेस मिलता है अपने स्पेस को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से आप फिरी स्पेस से बढ़ा भी सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर में हम आपको यही बता रहे थे कि जो क्लावड आप क्या काम करता है और कैसे यूच करें वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजेगा साथी साथ चैनल को सस्क्राइब भी कर लिजेगा